Dear students, welcome to my YouTube channel. और हम स्टार्ट कर रहे हैं इस वीडियो में exercise 16.1 का जो क्वेश्चन 9 और 10 है उसका सोल्यूशन हम करेंगे। तो अब क्वेश्चन 9 का सोल्यूशन करते हैं। जो स्टेटमेंट गिवन है हमें इसमें, उसमें हमें टू लेटर गिवन है। इन टू लेटर्स की हमें क्या करनी है, वैल्यू को फाइंड आउट करना है इस पजल में। तो जो लेटर की वैल्यू है हमारी, वो उसकी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, जीरो टू नाइन। ये पहले हम एट क्वेश्चन में भी सीख चुके हैं। तो जो फर्स्ट कंडीशन गिवन है हमें, बी और वन की एडिशन जो गिवन है उसका जो आंसर गिवन है वो है एट। तो अब इसी से स्टार्ट करते हैं। जो बी की पॉसिबिलिटी वैल्यू होगी हमारी वो क्या होगी, जीरो टू नाइन, यही हो सकती है। अब जो गिवन है b plus one, b plus one उसकी वैल्यू गिवन क्या है, एट। अब वन तो है, बी क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है इसमें कि जब हम वन ऐड करें तो हमें क्या मिले, एट। तो सेवन वो नंबर है जिसमें हम वन ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एट। तो यहां से जो ये वैल्यू आई है सेवन, वो किसकी वैल्यू है हमारी, बी की। बी प्लस वन क्या गिवन था हमें, एट था। तो वही राइट करते हैं हम यहां सेवन और वन, इसका जो आंसर गिवन है वो है एट, और ये गिवन है ए यहां पर, और जो बी की वैल्यू अब यहां आई है वही सेम वैल्यू यहां रहेगी सेवन, और यहां वैल्यू क्या गिवन है वन। अब इस कंडीशन को हमें चेक करना है कि ए की वैल्यू क्या हो सकती है हमारी। ए प्लस सेवन है, ए प्लस सेवन और आंसर हमें गिवन है इसमें वन। तो ये कब आ सकता है, जब हम ए के प्लेस पे अगर हम जीरो टू नाइन देखें, ए की वैल्यू भी कितनी होगी हमारी, जीरो टू नाइन ही होगी। अगर हम जीरो पुट आउट करते हैं तो जीरो प्लस सेवन वो तो सेवन रहेगा। अगर टू पुट आउट करते हैं सेवन प्लस टू नाइन होगा, थ्री करते हैं तो टेन, थ्री प्लस सेवन ये कितना आएगा, टेन आएगा। लेकिन इसमें यूनिट प्लेस क्या है हमारी, जीरो है, और हमें यहां क्या चाहिए, वन। तो ए के प्लेस पे अब क्या नंबर आ सकता है, four. A four plus seven वो कितना होगा, इलेवन। तो इलेवन में हमारा ये नंबर तो आएगा यूनिट प्लेस पे, और जो ये वन होगा ये हो जाएगा कैरी। तो इस ए के प्लेस पे हम क्या पुट आउट करेंगे, फोर पुट आउट करेंगे। तो फोर प्लस सेवन ये कितना होगा, इलेवन, और कैरी करेगा ये वन, तो टू तो हमें गिवन था, और ए की वैल्यू क्या आई है हमारी, four. Four plus two six plus one, यहां कितना आएगा, सेवन। तो आप चेक कर सकते हो जो हमने स्टार्टिंग में सेवन को लेट किया था एक बी की वैल्यू, वही वैल्यू हमारे लास्ट में जो बी है उसकी भी आई है। तो इससे हमारा क्या हो गया है, पजल सोल्व। और जिसका आंसर है हमारा फाइनल वो क्या है, ए की वैल्यू हमारी है फोर और बी की वैल्यू हमारी है सेवन। तो ये है आंसर हमारा जो क्वेश्चन नाइन गिवन है exercise 16.1 में उसका। अब हम करते हैं इसका लास्ट क्वेश्चन एक्सरसाइज का, क्वेश्चन टेन। क्वेश्चन टेन की स्टेटमेंट आपकी स्क्रीन पर है। जो इसमें हमें लेटर गिवन है वो है ए और बी, इन्हीं की वैल्यू हमें क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है। जो ए लेटर है उसकी वैल्यू भी क्या होगी हमारी, zero one two three four five six seven eight और नाइन, ये हो सकती है। और जो बी लेटर है उसकी वैल्यू भी जीरो टू कहां तक, नाइन तक ही हमारी होगी।
अब हम जो फर्स्ट कंडीशन गिवन है यहाँ ए और बी की वैल्यू हमें गिवन है नाइन। अब एडिशन में हमें नहीं पता कि क्या नंबर ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। इससे नेक्स्ट जो स्टेप गिवन है टू और ए, इनकी एडिशन हमें क्या गिवन है जीरो। क्या गिवन हमें ए प्लस टू, वो वैल्यू क्या है जीरो। अब ए क्या है नंबर ऐड, टू नंबर तो हमें ऐड करना है ए में, तो वो क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है कि अगर हम जीरो से स्टार्ट करें, जीरो प्लस टू तो टू ही आएगा, वन करेंगे तो थ्री, टू करेंगे तो फोर, इससे तो हमारे आएंगे नहीं क्योंकि ये नंबर क्या होगा हमारा डबल डिजिट का होगा। और डबल डिजिट कब आएगा, अगर हम सेवन की भी बात करते हैं, सेवन प्लस टू भी क्या होगा नाइन। तो ये जो पॉसिबिलिटी हमारी एट और नाइन की है वही है। तो एट अगर हम पुट आउट करते हैं ए के प्लेस पर, एट प्लस टू ये कितना होगा टेन। यहां यूनिट प्लेस हमारी क्या है जीरो है, और जो वन होगा ये हो जाएगा कैरी। तो यहां से हमें ए की वैल्यू तो मिल गई एट, ए की वैल्यू क्या आई है एट। तो अब जो फर्स्ट कंडीशन गिवन थी हमें A plus B equal to nine, ये गिवन था हमें, ए की वैल्यू हमारी आ चुकी है एट। अब ए के प्लेस पर तो एट है, यहां बी, बी की वैल्यू क्या पुट आउट करें हम कि एट में ऐड करने के बाद हमें आंसर क्या मिले नाइन। तो यहां से तो हमें क्या मिलेगा वन, एट प्लस वन कितना होगा नाइन। तो ये जो वैल्यू है ये हमारी बी की है और ये वैल्यू किसकी है हमारी ए की। तो पजल हमारी हो चुकी है सोल्व, और वो क्या आएगा जो फाइनल आंसर इसका, ए की वैल्यू आएगी आपकी एट और बी की वैल्यू क्या आएगी वन। तो ये जो वैल्यू आई है यही आंसर है हमारे जो क्वेश्चन टेन है उसका। तो ये था exercise 16.1 का जो लास्ट क्वेश्चन टेन उसका सोल्यूशन। आप इस चैनल से जुड़िए class 8 के कंप्लीट सोल्यूशन के लिए मैथ सब्जेक्ट के, आप इस चैनल को SCRIBE कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर भी कीजिए।